Hi welcome to my channel. इस वीडियो में समझेंगे question number two, represent each of the following numbers on the number line. तो इन सभी नंबर्स को number line पर कैसे रिप्रेजेंट करेंगे ये हमें करना है। तो सबसे पहले क्या करते हैं कि थोड़ा सा कंसेप्ट समझ लेते हैं कि कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है Rational Numbers को number line पर। तो लेट सपोज हमारे पास ये है आपका है number line, तो हम यहाँ ले लेते हैं जीरो और यहाँ लेते हैं वन और ये ले लेते हैं टू, ऐसे करके थ्री फोर फाइव ले लेंगे इधर, और इधर हो जाएगा माइनस वन और माइनस टू माइनस थ्री ऐसे करके हो जाएगा। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर कि जब भी हमें Rational Number देगा रिप्रेजेंट करने के लिए तो दो तरह के Rational Numbers होते हैं। यदि हम उनका डिवीजन करें या फिर पार्टीशन करें तो पहला होता है proper rational numbers, proper rational numbers. और ये प्रॉपर Rational Number यदि रहेगा, जो कि यहाँ पर फाइव बाई सेवन क्या है, फाइव बाई सेवन क्या है, प्रॉपर Rational Number है, क्योंकि न्यूमरेटर जो है डिनोमिनेटर से छोटा है। तो ऐसा Rational Number जिसका न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा हो उसे बोलते हैं हम लोग प्रॉपर Rational Number. तो फाइव बाई सेवन क्या है, प्रॉपर Rational Number है। तो ये हमेशा जीरो और वन के बीच में लाई करेगा। मतलब यदि पॉजिटिव हुआ, मतलब पॉजिटिव प्रॉपर Rational Number रहेगा तो जीरो और वन के बीच में लाई करेगा हमेशा, और यदि निगेटिव होगा तो जीरो और माइनस वन के बीच में लाई करेगा, मतलब इसमें ओके। और यदि आपका इम्प्रॉपर हुआ तो इम्प्रॉपर यदि रहेगा तो हमें पहले उसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। इम्प्रॉपर Rational Number यदि होगा तो पहले उसको चेंज कर लीजिएगा वो मिक्स्ड फ्रैक्शन में, और उसके बाद पता चलेगा कि वो कहाँ पर रिप्रेजेंट होगा। जैसे मैं बताऊंगा अभी यहाँ पर कि कैसे करेंगे वन बाई वन। चलिए यहाँ पर करते हैं। और यहाँ पे कुछ डेसिमल नंबर्स भी हैं वन पॉइंट थ्री और माइनस टू पॉइंट फोर, तो इनको भी हम रिप्रेजेंट करना सीखेंगे। चलिए, तो यहाँ पर हमारा जो पहला स्टार्ट करते हैं solution first, five point seven, how to represent this number five point seven. तो फाइव पॉइंट सेवन क्या है, फाइव पॉइंट सेवन जो है एक प्रॉपर Rational Number है, प्रॉपर। तो यहाँ पर क्या करेंगे, ये हम जानते हैं कि जीरो और वन के बीच में लाई करेगा, तो जीरो वन के बीच में लाई करेगा तो कहाँ करेगा, ये हमारा मेन मतलब मकसद है फाइंड करना कि ठीक है जीरो और वन के बीच में लाई करेगा तो जीरो हम यहाँ ले लेते हैं और ये ले लेते हैं वन, उसके बाद से ये हो जाएगा टू, ऐसे करके यहाँ पर थ्री हो जाएगा, ऐसे करके फोर फाइव सिक्स कर लेंगे। खैर जीरो वन के बीच में लाई करेगा ये फाइव वन सेवन, इसीलिए ज़्यादा नंबर हम यहाँ पर लगाना सही नहीं है। तो जीरो और वन के बीच में हम कैसे करेंगे रिप्रेजेंट इसको, तो ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले चेक करना होता है कि इसका डिनोमिनेटर क्या है। तो यहाँ पर देखिए सेवन है इसका डिनोमिनेटर, तो सेवन क्या बताता है, सेवन बताता है कि जीरो और वन के बीच में जो डिस्टेंस है उसको हम सेवन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो पहले सेवन इक्वल पार्ट्स में इसको डिवाइड कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम यहाँ पर करेंगे तो इसको कलर चेंज कर लेते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा One two three four five six and seven. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर देखिए ये ये हो गया एक पार्टीशन, फिर यहाँ से दूसरा, फिर ये तीसरा, फोर फाइव सिक्स सेवन। तो ये इसी को मैं बोल रहा हूँ कि ये सेवन पार्टीशन कर लेंगे, ठीक है। सेवन पार्टीशन करने पर होगा क्या कि यहाँ पर हम इसको पहले हटा लेते हैं। तो सेवन पार्टीशन करने पर क्या होगा कि ये सिक्स पॉइंट्स मिल जाएंगे हमें, ठीक है। तो हमें रिप्रेजेंट करना है फाइव अपॉन सेवन। तो पहले हमने क्या बताया आपको कि फाइव अपॉन सेवन क्या है, प्रॉपर Rational Number है, और ये प्रॉपर Rational Number होगा तो वो जीरो वन के बीच में लाई करेगा। और इसको रिप्रेजेंट करने के लिए पहले देखेंगे कि इसका डिनोमिनेटर क्या है, और डिनोमिनेटर इसका सेवन है, तो हम जीरो और वन को सेवन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे, और हमने कर लिया। उसके बाद से न्यूमरेटर को चेक करते हैं, तो न्यूमरेटर यहाँ पे क्या है, फाइव है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, जीरो से राइट साइड में फाइव टाइम्स जाएंगे, ठीक है, जंप करते हुए। तो जैसे कि हम यहाँ पे क्या करते हैं, फाइव टाइम्स यदि हम जंप करते हैं राइट साइड में तो हमें क्या मिलेगा, let us do it. तो जैसे कि हम पहली बार जंप करेंगे तो मिलेगा यहाँ पर एक वन, एक बार जंप किया हमने, फिर दूसरी बार ये हुआ, third times, this is fourth times, five. तो ये फाइव बार हम गए ना यहाँ पर, तो यहाँ पर यदि फाइव है तो फाइव बार जंप करना पड़ेगा, और फाइव बार में जिस पॉइंट पर पहुंचेंगे वही रिप्रेजेंट होता है फाइव पॉइंट सेवन, मीन्स वही पॉइंट रिप्रेजेंट करता है फाइव पॉइंट सेवन को। तो five point seven is this number. तो हमने फाइव पॉइंट सेवन को रिप्रेजेंट कर लिया। यदि आप कहते हैं कि फोर पॉइंट सेवन को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो उसके पहले वाला जो ये पॉइंट मिल गया है यही आपका माइनस, यही आपका फोर पॉइंट सेवन, ये आपका है क्या फोर पॉइंट सेवन। उसके पहले वाला क्या है थ्री पॉइंट सेवन, उसके पहले वाला टू पॉइंट सेवन, उसके पहले, पहले वाला क्या है ये वाला पॉइंट वन पॉइंट सेवन, और उसके आगे वाला क्या है यहाँ पर, ये है आपका सिक्स पॉइंट सेवन। ये पॉइंट कौन सा है, ये पॉइंट कौन सा है सिक्स अपॉन सेवन। तो मतलब कि ऐसे करके हम रिप्रेजेंट कर लेते हैं। तो हमने देख लिया कि फाइव पॉइंट सेवन कहाँ लाई करेगा, तो जीरो वन के बीच में यहाँ, यहाँ पर लाई करेगा, ये पॉइंट जो होगा वही होगा फाइव पॉइंट सेवन। ओके, अब करते हैं एट अपॉन थ्री। तो एट अपॉन थ्री को कैसे करेंगे, तो ये है आपका इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, ठीक है। तो सेकेंड हमारे पास है एट अपॉन थ्री। तो पहले क्या करते हैं कि जब भी आपको इम्प्रॉपर मिलेगा पहले इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज कर लीजिए, मतलब थ्री से डिवाइड कर दीजिए। तो थ्री टू जा सिक्स, कितना बचा रिमाइंडर, टू बचा टू अपॉन थ्री। तो देखिए यहाँ पर जब मिक्स्ड में चेंज करेंगे तो कुछ मिलता है जो होल पार्ट होता है और कुछ मिलता है जो प्रॉपर पार्ट होता है। तो ये टू बाई थ्री क्या है, एक प्रॉपर नंबर है। तो टू जो बता रहा है वो बोल रहा है कि कंप्लीट हो चुका है टू। इसका मतलब ये हुआ कि number line पर जब number line खींचेंगे तो यहाँ पर जीरो से स्टार्ट करेंगे यहाँ पर, और यहाँ पर देखिए वन टू माने कि वन और टू ये दोनों कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद जो नेक्स्ट वाला इंटरवल है मतलब कि टू और थ्री वाला इंटरवल, इसी में ये रिप्रेजेंट होगा two whole two by three. ये जो टू होल है ना, ये बता रहा है कि आपको पहले यहाँ जंप कर लेना है वन और टू, ये मतलब दोनों के दोनों जो है कंप्लीट हो चुके हैं, मतलब आप पहले यहाँ पे आ जाएंगे। और टू के आगे वाला जो इंटरवल है, मतलब टू और थ्री के बीच का जो डिस्टेंस है, इसी के बीच में लाई करेगा टू अपन थ्री, मतलब टू बाई थ्री को जो है टू और थ्री के बीच में हम रिप्रेजेंट करवाएंगे। और उसी तरीके से करवाएंगे जैसे हमने यहाँ पे किया था फाइव अपॉन सेवन को जीरो और वन के बीच में। मतलब क्या करेंगे, टू बाई थ्री का देखिए कि डिनोमिनेटर क्या है, थ्री है, तो थ्री बता रहा है कि हम टू और थ्री के जो बीच का डिस्टेंस है उसको थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। मतलब कि हमें क्या करना होगा, यहाँ पर हम थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं, यहाँ पर हम कर लेते हैं टू और थ्री को डिवाइड हम थ्री पार्ट्स में, क्योंकि यहाँ पे देखिए डिनोमिनेटर क्या है इस प्रॉपर पार्ट का, टू बाई थ्री का क्या पार्ट है, थ्री है आपका डिनोमिनेटर। तो यहाँ पर कर लेंगे हम वन, मतलब ये वन पार्ट हो गया, यहाँ से लेकर यहाँ तक वन पार्ट हो गया, फिर ये हो जाएगा सेकेंड पार्ट और ये हो जाएगा थर्ड पार्ट। तो हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लिया। उसके बाद जो ऊपर वाला होता है न्यूमरेटर, उसको देखते हैं कि कहाँ है, दो है आपका है यहाँ पर, इसका मतलब कि दो बार जंप करेंगे यहाँ से, एक और ये दो, तो जहां पर जंप करके जाएगा ये दो पॉइंट, यही वो पॉइंट होगा जो रिप्रेजेंट करेगा इस पूरे नंबर को, मतलब two whole two by three, two whole two by three means यही है आपका एट बाई थ्री, मतलब ये जो पॉइंट है यही रिप्रेजेंट कर रहा है एट बाई थ्री को। तो आप समझ चुके होंगे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे एक इम्प्रॉपर रेशनल नंबर को। ओके, अब चलिए रिप्रेजेंट करते हैं minus twenty three upon six को। तो इसको हम इरेज कर लेते हैं, यहीं पे बना लेते हैं। तो यहाँ पर हम इसको इरेज कर ले हैं यहाँ से। तो यदि आपको नोट करना होगा तो वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिएगा। ओके, अब हम करते हैं थर्ड पार्ट। थर्ड है आपका minus twenty three upon six. सबसे पहले क्या करना होता है, मैंने बताया कि पहले इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में या फिर मिक्स्ड फ्रैक्शन नंबर में चेंज कर लेंगे। तो सिक्स से डिवाइड करिए, सिक्स थ्री जा एटीन होता है, तो माइनस थ्री होल और कितना बचा एटीन टू फाइव बचा, फाइव अपन सिक्स हो जाएगा यहाँ पर, फाइव अपन सिक्स। मीन्स हमने चेंज कर लिया minus twenty three upon six को मिक्स्ड फ्रैक्शन में, और वो हो गया minus three whole five one six. तो यहाँ पर देखिए कंप्लीट क्या हो गया, यहाँ पर माइनस थ्री कंप्लीट है, इसका मतलब कि ये निगेटिव नंबर है, तो हम लेफ्ट साइड में रिप्रेजेंट करेंगे इसको, ठीक है। तो पहले हमें बना लेते हैं एक number line, और number line पर यहाँ पर लेंगे हम जीरो, और उसके आगे तो हम वन टू रिप्रेजेंट करेंगे, लेकिन उसके लेफ्ट में क्या करेंगे, minus one minus two minus three करेंगे। तो यहाँ पर लेंगे माइनस वन, फिर यहाँ ले लेते हैं माइनस टू, फिर ले लेते हैं यहाँ पर माइनस थ्री, और उसके पहले ले लेते हैं माइनस फोर।
तो ध्यान दीजिएगा कहाँ पर ये रिप्रेजेंट होगा, तो हम जीरो से लेफ्ट में जाएंगे अब, ठीक है। जब निगेटिव नंबर रहेगा तो देखिए माइनस थ्री क्या है, कंप्लीट है। माइनस थ्री कंप्लीट होने का मतलब कि जीरो से हम गए माइनस वन, फिर माइनस टू यहाँ पर, फिर माइनस थ्री, तो हम लोग जो है थ्री टाइम्स जंप कर लिए तो आ गए माइनस थ्री पर। अब इस पॉइंट से आगे जाएंगे कितना, फाइव अपॉन सिक्स। तो फाइव अपॉन सिक्स जो है क्या है, एक प्रॉपर नंबर है। तो प्रॉपर नंबर को रिप्रेजेंट करने का तरीका मैं जानता, जानते हैं हम लोग क्या करते हैं, डिनोमिनेटर को चेक करते हैं कितना है। तो सिक्स है यहाँ पर, तो सिक्स बता रहा है कि हमें माइनस थ्री, मतलब कि यहाँ पर देखिए माइनस थ्री और माइनस फोर का जो इंटरवल है उसको सिक्स इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है, ठीक है। अब समझ गए यहाँ पर क्या करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर जीरो से थ्री टाइम्स लेफ्ट में आ गए क्योंकि माइनस थ्री होल है, कंप्लीट है। उसके बाद उसके आगे वाला जो इंटरवल है उसमें रिप्रेजेंट करेंगे five point six. Five point six को रिप्रेजेंट करने के लिए क्या करेंगे कि माइनस थ्री और माइनस फोर के इंटरवल को हम सिक्स इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, मतलब जो डिनोमिनेटर में रहता है उतने पार्ट्स करते हैं। तो सिक्स है यहाँ पर तो सिक्स पार्ट में करेंगे, तो यहाँ पर हम सिक्स पार्ट में कर लेते हैं। तो let suppose हमारा हो गया यहाँ पर one part, two, three, four, five, तो हमारा सिक्स पार्ट हो चुका है, ठीक है। सिक्स पार्ट करने का मतलब मैं ये बताता हूँ यहाँ से कि ये हो गया एक पार्ट, ये हो गया यहाँ से दूसरा पार्ट, ये हो गया तीसरा पार्ट, ये हो गया फोर्थ पार्ट, ये हो गया फिफ्थ पार्ट, ये हो गया सिक्स्थ पार्ट। ओके, पार्ट्स कहने का मतलब यही चीज़ है। तो अब हमने सिक्स पार्ट कर लिया, उसके बाद क्या करना है, हमें इसको रिप्रेजेंट करना है ना कि एक्चुअली कहाँ पॉइंट है वो। देखिए अब हम इसको चेक करने के लिए देखते हैं कि न्यूमरेटर क्या है। न्यूमरेटर क्या है, यहाँ पर फाइव है, तो फाइव टाइम्स यहाँ से माइनस थ्री से लेफ्ट में जाएंगे, इधर हमेशा लेफ्ट में जाएंगे, है ना। निगेटिव नंबर रहेगा तो लेफ्ट में जाएंगे जीरो के, और यदि पॉजिटिव नंबर होता है तो जीरो से राइट साइड में जाते हैं। तो फाइव रिप्रेजेंट करना है तो यहाँ से अब लेफ्ट साइड में एक पोजीशन, दो पोजीशन, थ्री, फोर और फाइव यहाँ पे आएंगे। मतलब ये वाला जो पॉइंट है यही रिप्रेजेंट कर रहा है minus three whole five upon six को। क्लियर। और minus three whole five upon six क्या है, ये ये वाला यही तो नंबर है minus twenty three upon six. तो हमने ये रिप्रेजेंट कर लिया इसको, मतलब जीरो से लेफ्ट साइड में होगा और माइनस थ्री और माइनस फोर के बीच में होगा। जब हम इसको सिक्स पार्ट करेंगे तो फिफ्थ वाला जो पार्ट होगा माइनस थ्री से लेफ्ट में, वही पॉइंट होगा minus twenty three upon six. समझ में आ गया होगा आपको। चलिए तो ये हम समझ लिए कि कैसे करेंगे हम प्रॉपर Rational Number को और इम्प्रॉपर को। इन दोनों, ये दोनों क्या थे, इम्प्रॉपर थे। तो पहले हमें मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करना पड़ा, फिर हम रिप्रेजेंट किए, और ये प्रॉपर को तो समझ लिए थे पहली बार। अब चलिए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन फोर्थ पार्ट इसका, सब इरेज कर लेते हैं। उसके बाद हमारा है फोर्थ पार्ट।
यहाँ पर है वन पॉइंट थ्री। देखिए यहाँ पर डेसिमल नंबर जब रहता है तो हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इसको पहले हम Rational Number में कन्वर्ट भी कर सकते हैं और कन्वर्ट करने के बाद हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये पहला तरीका, तो हम यही कर लेते हैं, ठीक है। इसमें हो जाएगा थर्टीन अपान टेन हो जाएगा ये, और इसको जब ये क्या है, ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, तो इसको चेंज कर लीजिए प्रॉपर में, तो टेन से डिवाइड कर लीजिए, तो टेन वन जा टेन एक बार जाएगा और ये हो जाएगा थ्री अपान टेन। इसका मतलब कि one whole three upon ten हो गया ये। तो जैसा हमने यहाँ पर इम्प्रॉपर फ्रैक्शन का रिप्रेजेंटेशन किया था, वैसे ही यहाँ पर इसका भी करेंगे रिप्रेजेंटेशन। तो यहाँ पर हम पहले बना लेते हैं एक number line, ठीक है। थोड़ा टेढ़ा बन रहा है तो कोई बात नहीं है, मैं हाथ से बना रहा हूँ तो कंफ्यूज मत होइएगा। ओके ठीक है, तो one whole three upon ten है, तो हम यहाँ पर ले लेते हैं जीरो यहाँ पर, और ये हो गया आपका माइनस वन, और यहाँ पे हो जाएगा वन। ओके, थोड़ा सा बड़ा बड़ा बनाते हैं ताकि, ओके तो जीरो हो गया यहाँ पर, यहाँ लेते हैं माइनस वन, और वैसे ही यहाँ पर ले लेते हैं वन, उसके बाद से यहाँ ले लेते हैं टू, और ऐसे करके यहाँ पर हो जाएगा थ्री। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, वन होल है यहाँ पे, वन होल करने का मतलब क्या है कि जीरो से डायरेक्ट हम वहाँ पर वन पे जंप कर गए, उसके बाद उसके बाद वाला जो थ्री अपन टेन है उसको रिप्रेजेंट करेंगे वन और टू वाले इंटरवल में। तो वन और टू के इंटरवल में यदि थ्री अपन टेन को रिप्रेजेंट करना है तो देखना पड़ेगा कि टेन क्या है, मतलब डिनोमिनेटर क्या है। तो डिनोमिनेटर क्या है, यहाँ पर टेन है, तो वन और टू के बीच में हमें टेन पार्ट्स करने हैं, तो टेन इक्वल पार्ट्स करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मतलब कि ये नाइन लाइन्स ड्रा करनी है, तो एक two three four five six seven eight and nine. तो हमने यहाँ पर नाइन पार्ट्स कर दिया है इक्वल। अब इसमें दे-, देखिए करना क्या है, थ्री, थ्री को देखना है कि इसमें कौन सा पार्ट जो है थ्री है, वन से आगे। हमेशा यहाँ पर हम जीरो के राइट साइड में जा रहे हैं ना, तो जीरो से वन चले गए थे, अब वन के आगे थ्री पार्ट्स जाना है यहाँ पर, क्योंकि ऊपर जो है न्यूमरेटर क्या है थ्री है, तो यहाँ पर जाएंगे वन टू एंड थ्री, मतलब ये वाला पॉइंट आ रहा है, और यही जो पॉइंट है वो रिप्रेजेंट कर रहा है क्या, one whole three upon ten को। और ये one whole three upon ten है क्या, ये बराबर है ये वन पॉइंट थ्री के, तो हमने रिप्रेजेंट कर लिया है वन पॉइंट थ्री, और यही जो नंबर है वो है वन पॉइंट थ्री, माने यही जो पॉइंट है वही है वन पॉइंट थ्री। तो आपको समझ में आ गया होगा कैसे रिप्रेजेंट करेंगे वन पॉइंट थ्री, ठीक है। अब चलिए चलते हैं last minus two point four, तो माइनस टू पॉइंट फोर, तो पहले इसको हम कन्वर्ट कर लेंगे मिक्स्ड फ्रैक्शन में, और पहले तो इसको कन्वर्ट करेंगे हम इम्प्रॉपर में, तो माइनस ट्वेंटी फोर अपान हो जाएगा ये टेन, क्योंकि डेसिमल हटाने के लिए टेन से डिवाइड करना पड़ेगा। अब यहाँ पे हो जाएगा ये, अ, टेन टू जा ट्वेंटी और माइनस में होगा टू बढ़ जाएगा और बचेगा आपको फोर, फोर अपान हो जाएगा ये टेन, मिल गया minus two whole four upon ten, ठीक है। अब minus two whole four upon ten को यदि रिप्रेजेंट करना है number line पर, तो उसे कैसे करेंगे, तो ध्यान दीजिएगा माइनस टू कंप्लीट है, मतलब कि हम यहाँ पर लेते हैं जीरो, यहाँ पर ले लेते हैं वन, अब यहाँ पे हो जाएगा देखिए वन माइनस वन और माइनस टू हो जाएगा आपका यहाँ पर, सॉरी यहाँ ले लेते हैं, और माइनस थ्री हो जाएगा आपका यहाँ, उसके बाद माइनस फोर। तो अब ध्यान दीजिएगा टू कंप्लीट कर रहा है, माइनस टू जो है होल कंप्लीट है, मतलब कि जीरो से लेफ्ट में जाएंगे तो माइनस वन यहाँ कंप्लीट हो गया, फिर माइनस टू हो गया, माने कि दो पॉइंट हम जंप कर लेंगे पहले, उसके बाद फोर अपॉन टेन को रिप्रेजेंट करेंगे माइनस टू और माइनस थ्री के बीच में, ठीक है, उसके आगे। तो अब फोर अपॉन टेन को रिप्रेजेंट करने के लिए इसको माइनस थ्री और माइनस टू के बीच का जो डिस्टेंस है उसको टेन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना पड़ेगा। तो टेन इक्वल पार्ट्स में यहाँ पे कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा वन पार्ट, सॉरी थोड़ा सा बड़ा करते हैं, one two three four five six seven eight nine. तो हमें टेन पार्ट्स करना था, तो इसमें one two three four five six seven eight nine, हमें एक पार्ट और करना है, तो हमें यहाँ पर इक्वल पार्ट्स करना है, तो कोई भी एक पॉइंट ले लीजिए यहाँ पर, चलिए ऐसे यहाँ पर ले लेते हैं। तो ये हो गया टेन पार्ट्स। तो हमें लेना है फोर, हमें जो है माइनस टू से लेफ्ट साइड में फोर्थ पॉइंट पर जाना है। तो यहाँ से हम यहाँ आ चुके थे, क्योंकि जीरो से माइनस वन माइनस टू जो है कंप्लीट हो गया था यहाँ पर माइनस टू। अब फोर्थ पोजीशन जाएंगे इधर लेफ्ट में, तो यहाँ से देखिए one position, two position, three, four, ये जो पॉइंट मिला यही पॉइंट आपका रिप्रेजेंट कर रहा है minus two whole four upon ten, and this is your representation. This point represents minus two whole four upon ten. और ये क्या है एक्चुअली, एक्चुअली ये है minus twenty four upon ten, या फिर इसी को बोल सकते हैं माइनस टू पॉइंट फोर। तो माइनस टू पॉइंट फोर को रिप्रेजेंट करना है तो माइनस टू के लेफ्ट में होगा और वो फोर्थ पोजीशन पर होगा टेन पार्ट्स करने के बाद। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही, समझ चुके होंगे आप कि कैसे करेंगे। Thank you so much for watching, bye.